विश्व मत्स्की य दिवस के अफसर पर प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा युजननतर्गत रिवर रेचीं कार्यक्रम के अंतर्गत बिजनौर जिले में प्रवाहित गंगा नदी स्थान गंगा वैराज, बिजनौर में गंगा के बहते जल में मत्स्य संपदा के सनरक्षन एवं समवर्धन को बढ़ावा देने के उद्देशे से दो लाख दस हजार भारतीय मेजर काप रोहू कतल एवं नैन की मत्स्य अंगुलिकाय मत्स्य विभाग, बिजनौर की ओर से जिला पंचायत केंद्र प्रताप सिंग, मुख्य अतिती की अध्यक्षता एवं जिला दिकारी अनकित कुमार अग्रवाल की गरिमामाय उपस्थिती में, तथा अनेक मत्स्य पालकों, एवं निशाद पार्टी के सम्मानित पदा दिकारियों के समक्ष प्रवाहित की गई। प्रभारी मुख्य कार्यकारी अधिकारी, मत्स्य विभाग, बिजनौर, सतेंद्र कुमार, एवं अन्य मत्स्य विभाग के कर्मचारी गण उपस्थित रहे। उन्होंने ये भी बताया की, इस प्रकार की परियोजनाओं से मत्स्य अंगुलिकाओं को गंगा में प्रवाहित करने के कारण जीवों की विविद्ता के सनरक्षन, पर्यावरन के संतुलिन में सहायक सिधहोंगी। जिलाधिकारी द्वारा, गंगा घाट पर नाव संचालन करने वाले लोगों से जानकारी ली गई। संतोष कुमार राम प्रभारी मुख्य कार्यकारी अधिकारी, मत्स्य द्वारा, मत्स्य विभाग में संचालित विविन योजनाओं से संबंधित तक्नीकी, आवेदन प्रक्रिया तथा पात्रता संबंधी जानकारी दी गई। जबकि मत्स्य निरीक्षक सतेंद्र कुमार द्वारा, योजना को योजना के बारे में विस्ट्रित जानकारी उपलब्ध कराई गई। समस्त प्रतिभाग्यों द्वारा नितांत तल्लीन होकर वक्ताओं को सुना तथा अपनी जिग्यासाओं का समाधान कर लाभर्जित कि विजनार से नीरज कुमार की रिपोर्ट